खबर सूरजपुर जिले के रामानुजनगर ब्लॉक के ग्राम पंचायत तेजपुर से आ रही है, जहां प्राप्त सूत्रों के आधार पर हर घर तिरंगा यात्रा के दौरान प्राथमिक शाला केंद्र तेजपुर माचापारा में तिरंगा यात्रा के दौरान यहां के प्रधान पाठक श्रीमती दिव्या सिंह एवं शिक्षिका नीलिमा कुशवाहा के द्वारा हर घर तिरंगा यात्रा करवाई जाने के दौरान राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा झंडा को उल्टा लगाकर तिरंगा यात्रा करने का मामला सामने आया है, जिसमें एक झंडे में हरी पट्टी को ऊपर की ओर किया गया है, जबकि केसरिया रंग सबसे ऊपर आता है, जिसमें स्कूल के कुछ बच्चे और प्राथमिक शाला केंद्र तेजपुर के प्रधान पाठक एवं शिक्षिका एवं एक व्यक्ति का फोटो भी हाथ में है। इनके द्वारा राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे झंडे का सम्मान न करते हुए राष्ट्रीय ध्वज का अपमान किया गया। तभी इस विषय पर हमने ब्लॉक शिक्षा अधिकारी के पास फोन के माध्यम से News 21 की टीम के द्वारा अवगत कराया गया कि ग्राम पंचायत तेजपुर में मचापारा मोहल्ला में घर घर तिरंगा यात्रा कार्यक्रम के दौरान वहां के प्रधान पाठक एवं शिक्षिका द्वारा राष्ट्र ध्वज को गलत ढंग से लगाकर राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का अपमान किया गया है। ब्लॉक शिक्षा अधिकारी के द्वारा कहा गया कि बच्चे लोगों ने गलती से उल्टा पकड़ा दिया होगा। हमने उनसे बात करते हुए कहा कि सर बच्चे तो उल्टा पकड़ दिए हैं, लेकिन वहां की प्रधान पाठक के द्वारा बच्चों को क्यों नहीं बताया गया कि झंडा किस प्रकार से लगाया जाता है। यह बड़ा ही चिंता का विषय है। एक शिक्षक प्रधान अध्यापक को इस प्रकार से झंडा लगाना है या नहीं, इसकी लापरवाही के कारण इस प्रकार से राष्ट्रीय ध्वज का अपमान हुआ है। फिर वह झंडा को जानबूझकर इस प्रकार से लगवाए हैं। यह तो एक बड़ा विषय है, जबकि हमारे देश की स्वतंत्रता के लिए कितने वीर जवानों ने अपने प्राणों को बलिदान कर दिया है और अपना खून बहाकर भारत को आज़ाद करवाया है, जिससे हम भारतवासियों को आज़ादी मिली। आज हम चैन की सांस ले पा रहे हैं, लेकिन हमारे देश के कुछ शिक्षित लोगों द्वारा राष्ट्रीय ध्वज का अपमान किया जा रहा है। अब देखना है कि राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा झंडा के प्रति राष्ट्रभक्ति को लेकर शासन प्रशासन द्वारा ऐसे लोगों के ऊपर क्या कार्रवाई की जाती है। दीपन मानिकपुरी की रिपोर्ट।